महिला और बाल विकास मंत्री है Smriti Irani और वो बीते कई दिनों से चर्चाओं में है, क्योंकि उन्होंने congress नेता rahul gandhi पर एक बड़ा आरोप लगाया है। आरोप लगाया है कि उन्होंने संसद में Flying Kiss का इशारा दिया है, जहां bjp के तमाम महिला सांसद भी मौजूद रहती हैं और ये संसद का अपमान है। Smriti Irani ने इस दौरान तमाम तरीके के सवाल उठाए, congress और गांधी परिवार के संस्कारों पर बात की, गंभीर आरोप लगे। rahul gandhi के खिलाफ एक शिकायत पत्र भी लिखा गया ओम बिरला को, जो कि लोकसभा के स्पीकर है। लगभग 20 से 22 bjp महिला सांसदों ने ये लेटर लिखा, जिसमें हेमा मालिनी ने भी साइन किया था, लेकिन बाद में हेमा मालिनी का बयान भी आया। आज की इस रिपोर्ट में हम आपको उन महिलाओं के बयान सुनाएंगे जो कि चाहे वो एक्टिंग फील्ड में हो, चाहे वो राजनीति से जुड़ी हो, चाहे वो bjp से जुड़ी हो, चाहे वो किसी और पार्टी से जुड़ी हो, उनका इस पर क्या नजरिया रहा है। हेमा मालिनी की बात सबसे पहले करेंगे। हेमा मालिनी bjp की ही सांसद है। वो उस दौरान जब rahul gandhi पर Smriti Irani ने यह आरोप लगाया, वो वहां मौजूद थी और उन्होंने उस लेटर पर भी साइन किए थे जो कि bjp महिला सांसदों ने ओम बिरला को लिखी थी। लेकिन इसके बाद जब एक दूसरे चैनल ने उनसे संसद के बाहर सवाल किया तो हेमा मालिनी ने साफ शब्दों में कह दिया था कि उन्होंने rahul gandhi को Flying Kiss देते हुए नहीं देखा। हालांकि उन्होंने अभद्र भाषा का प्रयोग जरूर किया था, जिससे वो नाराज थी। इसके बाद हेमा मालिनी के अलावा अगर आगे बढ़े तो सबसे बड़ी बात कि जो दिल्ली महिला आयोग है उसकी अध्यक्ष यानी कि swati maliwal ने भी इस पर बड़ी आपत्ति जताई है। उन्होंने Smriti Irani को साफ शब्दों में घेरा है कि उन्होंने इस तरीके के सवाल उठाए हैं कि rahul gandhi जहां बैठे थे उसके दो बेंच बाद ही बृजभूषण, जिन पर यौन उत्पीड़न के मामले चल रहे हैं, महिला रेसलर्स ने लगाए हैं, वो भी बैठे थे और उनके ऊपर कई गंभीर आरोप भी लगे हैं। swati maliwal ने इस दौरान साफ शब्दों में कहा कि बृजभूषण वही नेता है जो अपने कमरे में महिला रेसलर को बुलाकर उसकी छाती पर हाथ फेरता है, लेकिन इस पर Smriti Irani चुप है, उन्हें rahul gandhi का Flying Kiss दिख रहा है। swati maliwal के बाद बात करेंगे Mahua Moitra की, जो बीते दिनों संसद में पहुंची थी और जोरदार भाषण के साथ उन्होंने सुर्खियां बटोरी। लेकिन इसके बाद उन्होंने ट्वीट कर और इस बारे में भी उन्होंने बात की जो कि Smriti Irani ने कमेंट किया था rahul gandhi पर। उन्होंने साफ शब्दों में Smriti Irani के लिए कहा कि मैडम आप अपनी प्रायोरिटी सेट कर लीजिए। उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि वही women and child development minister है जो कि मणिपुर में जब महिलाओं को न्यूट करके परेड करवाया जाता है तब वो चुप रहती हैं, जब महिला रेसलर्स bjp सांसद पर गंभीर आरोप लगाते हैं तब वो चुप रहती हैं, लेकिन उनको Flying Kiss दिख रहा है। इसके अलावा congress की सुप्रिया श्रीनेत ने उनको नौटंकीबाज कहा। congress ने उन्हें राहुल फोबिया कहा कि वो राहुल से निकल ही नहीं पाती, वो राहुल से ऑब्सेस्ड है। इसके अलावा और लोगों की बात करें तो स्वरा भास्कर ने भी इस पर प्रतिक्रिया दी है। स्वरा भास्कर ने अपने इंस्टा स्टोरी पर लिखा है, Smriti Irani के मुंह में दही जमी रहती है, on any real issue that actually affects women and their safety. Swara ने लिखा कि Smriti Irani के मुंह में दही, दही जमा रहता है, चाहे वो कोई भी असली मुद्दा हो जो कि वाकई महिला को इफेक्ट करता हो, ऐसे मुद्दों पर वो चुप ही रहती हैं। इसके लिए स्वरा भास्कर ने एग्जाम्पल्स भी दिए, जैसे कि महिला रेसलर्स और मणिपुर रेप्स। और इसके अलावा स्वरा ने उन रेप अक्यूज लीडर्स का भी जिक्र किया जो कि Smriti Irani की पार्टी के हैं। इसके साथ ही स्वरा ने आगे लिखा कि Rahul Gandhi उनके फेवरेट टॉपिक है और इसे Smriti Irani का ऑब्सेशन बताया। बहरहाल congress की तरफ से साफ शब्दों में कहा गया कि Smriti Irani ने जो संसद में अविश्वास प्रस्ताव था, जो कि असली मुद्दा था मणिपुर का, उसको साइडलाइन करने के लिए, उसको गायब करने के लिए ऐसे एलिगेशंस लगाए। Rahul Gandhi का भी एक वीडियो क्लिप जारी किया गया Twitter पर, जो कि bjp की तरफ से शेयर किया जा रहा था, जिसमें Rahul Gandhi Flying Kiss देते हुए नजर आ रहे थे। हालांकि वही वीडियो है या कोई और वीडियो है, इस पे कंफर्मेशन नहीं है। हालांकि congress ने उस पर साफ शब्दों में जवाब भी दिया। congress की तरफ से कहा गया कि Rahul Gandhi उस वीडियो में सीधे स्पीकर को देख रहे हैं, अगर वो Flying Kiss दे भी रहे हैं तो वहां Smriti Irani का कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि वो दूसरी तरफ है और Rahul Gandhi जब इशारा कर रहे हैं वो स्पीकर को देख रहे थे। तो इसमें महिला को Flying Kiss देने की बात कहां से आई? वही कुछ दावों में कहा गया कि Rahul Gandhi जब संसद से जा रहे थे तो उनके हाथों से कुछ कागज गिर गए, वो झुके और इस दौरान bjp सांसद जो सामने खड़े थे वो उन पर हंसने लगे। उसी दौरान Rahul Gandhi ने एक नॉर्मल जेस्चर दिया। इसके बाद अगर देखा जाए तो उद्धव गुट की प्रियंका चतुर्वेदी से भी पूछा गया, उन्होंने भी इस पर एक ही जवाब दिया कि ये Rahul Gandhi का जेस्चर था जाते वक्त और ये Smriti Irani हजम नहीं कर पाई क्योंकि उनमें इतनी नफरत भर गई है कि उनको कोई भी मोहब्बत की जो एक आओ भाव के लिए एक जो एक जेस्चर होता है वो उनको नजर नहीं आता। फिलहाल इस मामले पर Rahul Gandhi के खिलाफ महिला सांसदों ने, जो कि bjp के हैं, उन्होंने ओम बिरला जो कि लोकसभा के स्पीकर है उनको लेटर तो लिख दिया है। अब देखना होगा कि क्या उन पर कोई कार्रवाई होती है या फिर ये यहीं पर ठंडा पड़ जाता है ये मामला। हालांकि बीते कुछ दिनों में जब संसद की कार्रवाई चल रही थी, Rahul Gandhi और उनकी Flying Kiss को लेकर काफी बवाल मचा और काफी सवाल भी उठे।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.